लाख रु के पार जाने वाला पहला स्टॉक बना MRFशेयर बाजार में मंगलवार को MRF के शेयर ने इतिहास बना दिया। लंबे इंतजार के बाद MRF भारत का पहला लखटकिया शेयर बना गया। बाजार खुलते ही NSE पर MRF का शेयर बढ़त के साथ खुला और ये स्टॉक एक लाख पचास रुपये पर पहुंच गया। ऐसे में भारतीय शेयर बाजार में MRF पहली ऐसी कंपनी बन गई है जिसके शेयर ने एक लाख रुपये का भाव पार कर लिया। कंपनी का शेयर एक शून्य शून्य तीन सौ रुपये के भाव पर पहुंचने के बाद निन्यानवे हज़ार नौ सौ पचास दशमलव छह पाँच रुपये के भाव पर बंद हुआ। एक साल में MRF के शेयर में 45% से ज्यादा की तेजी आई है। इस स्टॉक ने इसके पहले मई में फ्यूचर्स एंड ऑशन सेगमेंट में एक लाख रुपये का स्तर छुआ था। गुब्बारे बनाने से शुरू हुआ था MRF का कारोबार। MRF Factory भारत की सबसे अग्रणी Madras Rubber ययर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। इसकी नींव 1946 में युवा उद्यमी के. एम. मामेन मपिल्लई ने रखी थी। महंगाई में राहत से बाजार में चौतरफा तेजी। विस मुंबई महंगाई के मोर्च पर राहत से घरेलू बाजार में तेजी आई। सबसे अधिक तेजी रियल्टी, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स और टेलीकॉम शेयरों में रही। निवेशकों की संपत्ति करीब दो दशमलव शून्य सात लाख करोड़ रुपये बढ़ गई। रिल और आईटीसी के शेयरों में खरीदारी से भी बाजार को दाम मिला। सेंसेक्स 418.453 सेंटी फैरेड्स डीजीकॉन 63,143.16 अंक पर पहुंच गया। सेंसेक्स का यह 1 दिसंबर 2022 के बाद का उच्च स्तर है। एनआईएफटी भी 114.55 अंक की बढ़त के साथ 18,716.15 अंक पर बंद हुआ। मई में gold exchange traded fund ETF में 103 करोड़ रुपये का नेट इन्वेस्टमेंट हुआ। बुधवार को फेड रिजर्व की बैठक होने वाली है।